पहली टर्मिनोलॉजी हमने देखी hyperplasia, जिसका मीन्स होता है इंक्रीज नंबर ऑफ सेल। क्या देखा? सबसे पहली जो टर्मिनोलॉजी हमने देखी hyperplasia देखी। क्या देखी? Hyperplasia हमने देखी, जिसका मीन्स होता है नंबर्स बढ़ना, सेल का नंबर बढ़ना। उसके बाद हमने देखा hypertrophy. क्या देखा? Hypertrophy हमने देखा, जिसका मीन्स होता है सेल का साइज बढ़ना, सेल का साइज बढ़ना। उसके बाद हमने देखा atrophy, जिसका मीन्स होता है सेल के साइज में क्या हो जाना, डिक्रीज होना ना हो जाना, कम हो जाना, सेल का साइज कम हो जाना। और फोर्थ वन डेफिनेशन हमने देखी anaplasia, जिसका मीन्स होता है इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन होना। क्या होना? इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन होना। I think चारों टर्मिनोलॉजी आपके माइंड में कवर हो गई होगी, आपके माइंड में फिट हो गई होगी कि चारों टर्मिनोलॉजी का मीन्स क्या है, चारों टर्मिनोलॉजी होती क्या है और दिन चारों का क्या मीन्स होता है, क्या अर्थ होता है, क्या किस तरीके से अपन इनको डिफाइन कर सकते हैं। I think समझ में आ गया होगा। पहली देखी हमने hyperplasia, जिसका मीन्स होता है सेल का नंबर बढ़ना। उसके बाद हमने देखा hypertrophy, जिसका मीन्स होता है सेल की साइज बढ़ना। उसके बाद atrophy हमने देखा, जिसका मीन्स होता है सेल का, अ, सेल का साइज है जो कि डिक्रीज होना। लास्ट हमने देखा anaplasia, जिसका मीन्स होता है एबनॉर्मल सेल का फॉर्मेशन होना, एबनॉर्मल सेल का फॉर्मेशन होना। I think आपको यहां तक कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। अब आगे हम डिस्कस करते हैं टाइप ऑफ dysplasia. Dysplasia के टाइप क्या क्या होते हैं। dysplasia आपको समझ आया, dysplasia नाम से मीनिंग बताया था मैंने, डिस मतलब एबनॉर्मल, प्लेजिया मतलब सेल से रिगार्डेड, सेल का क्या होना, एबनॉर्मल ग्रोथ होना, उसका एबनॉर्मल डिवीजन होना, जिसके कारण से उसके साइज में, उसकी शेप में, उसके फंक्शन में, उसके ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेज आ जाना, उस कंडीशन को ही हमने बोला था कि ये dysplasia है। बोला था यस और नो? बोला था, बिल्कुल बोला था। उसके बाद हम इसके टाइप्स पढ़ेंगे कि किस किस तरीके से dysplasia देखने को मिल सकता है। एक तो स्लाइटली dysplasia देखने को मिलेगा, जिसमें काफी कुछ चेंजेस, अ, मतलब काफी कम चेंजेस देखने को मिलेगा। फिर मॉडरेट हम देखेंगे जिसके अंदर थोड़ा ज्यादा चेंजेस देखने को मिलेगा। फिर सीवियर हम देखेंगे जिसके अंदर चेंजेस काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, डिफ्रेंशिएट भी नहीं कर पाएंगे कि कौन सी सेल क्या होगी। ठीक है, तो I think अब कंप्लीटली आपको समझ में आएगा और डेफिनेशन अगर क्लियर है तो आगे की जो ये तीनों टाइप्स हैं वो आपको इजीली समझ में आएंगे। चलिए बढ़ते हैं और पहला टाइप यहां पर आपके सामने शो हो रहा है। फर्स्ट टाइप है that is a mild, mild dysplasia. तो तीन टाइप्स हम पढ़ेंगे dysplasia के, पहला mild dysplasia, then moderate dysplasia, then severe dysplasia. पहला टाइप है यहाँ पर mild dysplasia. Mild dysplasia means आप सबको समझ में आ रहा होगा, स्लाइटली और बहुत ही कम, यानी लेस चेंजेस देखने को मिलेगा। कितना लेस चेंजेस देखने को मिलेगा, काफी कम चेंजेस यहां पर देखने को मिलेगा। लिखा हुआ है सिंपल सी लैंग्वेज में, slightly changes in cell size, shape function and organization of the cell that known as mild dysplasia. देखिए माइल्ड dysplasia से डायरेक्टली मीनिंग निकलता है, माइल्ड मतलब बहुत कम, यानी स्लाइटली चेंजेस होगा सेल के साइज के अंदर, सेल के शेप के अंदर, सेल के फंक्शन के अंदर और सेल के ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, और इस कंडीशन को बोला जाएगा माइल्ड dysplasia, यानी स्लाइटली एबनॉर्मल होगा, एबनॉर्मल तो होगा लेकिन स्लाइटली होगा, बहुत कम होगा, और ऐसी कंडीशन को बोला जाता है माइल्ड dysplasia. I think वैसे भेजे में घुस गया होगा, समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेकंड टाइप हम देखते हैं dysplasia का। सेकंड टाइप है that is moderate dysplasia, that is moderate dysplasia. Second type है मॉडरेट, मॉडरेट dysplasia, जिसका मीन्स आपको समझ में आ रहा होगा नाम से ही, यानी माइल्ड से तो ज्यादा चेंजेस देखने को मिलेगा लेकिन सीवियर से कम चेंजेस देखने को मिलेगा, यानी मॉडरेट टाइप में उसमें चेंजेस देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर सिंपल सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है moderately changes in changes, sorry moderately changes in size cell. ठीक है, moderately changes in cell size, shape, function and organisation of the cell that known as moderate dysplasia. अब मॉडरेटली से क्या मतलब है सर? मॉडरेटली से मतलब है कि माइल्ड, माइल्ड से तो थोड़ा ज्यादा होगा लेकिन सीवियर से थोड़ा कम होगा, यानी कह सकते हैं इंटरमीडिएट चेंजेस यहां पर देखने को मिलेगा, एक बीच का लेवल यहां पर देखने को मिलेगा आपको, इंटरमीडिएट चेंजेस यहां पर आपको देखने को मिलेगा, यानी उसको अपन माइल्ड भी नहीं कहेंगे, उसको अपन सीवियर भी नहीं कहेंगे, दोनों का इंटरमीडिएट यहां पर चेंजेस देखने को मिलेगा, that condition is moderate dysplasia. और यहां पर सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है new growth of cell more abnormal. ठीक है, जो न्यू ग्रोथ ऑफ सेल होगी वो मोर एबनॉर्मल होगी compare to mild dysplasia. Mild dysplasia से कंपेयर अगर अपन करेंगे तो उससे थोड़ा ज्यादा न्यू सेल ग्रोथ होगी लेकिन वो अबनॉर्मल होगी। I think समझ में आ गया होगा। और फाइनली थर्ड टाइप हम देखेंगे dysplasia का, that is a severe dysplasia. Third type है that is a severe dysplasia. और सीवियर dysplasia के अंदर आप सबको नाम से मीनिंग निकल रहा है, काफी ज्यादा चेंजेस यहां पर हो जाएंगे सेल की साइज के अंदर, सेल के शेप के अंदर, सेल के ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, सेल के फंक्शन के अंदर। अगर ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर काफी ज्यादा चेंजेस देखने को मिल रहा है, that condition is known as severe dysplasia, यानी सबसे ज्यादा चेंजेस यहां पर देखने को आपको मिलेगा, ऐसी कंडीशन को ही बोले जाएगा सीवियर dysplasia. I think समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, इसी पॉइंट, इसी के अंदर एक पॉइंट और मेंशन है, न्यू सेल ग्रोथ या new growth of cell very abnormal. यहां पर सेल का जो साइज बढ़ रहा है, सेल का जो शेप बढ़ रहा है, सेल का जो फंक्शन चेंज हो रहा है, सेल का जो ऑर्गेनाइजेशन चेंज हो रहा है, उसके अंदर वेरी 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 अब नॉर्मल ये होगा, यानी काफी ज्यादा चेंजेस यहां पर देखने को मिलेगा, काफी ज्यादा चेंजेस यहां पर देखने को मिलेगा और बिल्कुल सेल बिल्कुल काफी ज्यादा एबनॉर्मल बनेगी, काफी ज्यादा एबनॉर्मल यहां पर सेल होगी और उसको आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एबनॉर्मल सेल है। इतना चेंजेस यहां पर हो जाएगा और ऐसी कंडीशन को बोला जाता है सीवियर dysplasia. तो I think यहां तक आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा कि dysplasia का मीन्स क्या है और dysplasia के टाइप्स क्या है। dysplasia के टाइप के अंदर हमने डिस्कस किया कि माइल्ड dysplasia होता है, मॉडरेट dysplasia होता है और सीवियर dysplasia होता है। सबसे कम चेंजेस आते हैं माइल्ड के अंदर, फिर चेंजेस और ज़्यादा हो जाते हैं तो मॉडरेट के अंदर आएगा, अगर और चेंजेस हो जाता है तो उस कंडीशन को बोला जाता है सीवियर dysplasia. I think समझ में आ गया होगा, भेजे में घुस गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
उम्मीद है फ्रेंड्स यहाँ तक की क्लास आपको काफ़ी अच्छी से समझ में आई है और इस क्लास को कंप्लीट देखने के लिए अगर अभी तक आपने CHO bridge course का सिलेबस ज्वाइन नहीं किया है तो अभी जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर आपको लिंक मिलेगा ज्वाइन करने के लिए। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ में आपको कोर्स को ज्वाइन करना है और इसी तरीके से कंप्लीट सेशन पढ़ते रहना है। कंप्लीट कोर्स आपको वहां पर अवेलेबल मिलेगा। तो wish you all the best, thank you very much. जल्दी कीजिएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि सारी क्लासेज आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। Thank you very much for joining. ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank you very much.